कासी के मंदीरों से साइं की प्रतिमा को हटाने का विवाद बढ़ता जा रहा है। इस विवाद के बीच वरानसी कमिस्नेट पुलिस ने मूर्ती हटाने वाले सनातन रक्षक दल के प्रदेश अध्यक्ष अजयस हर्मा को गिरफतार कर लिया है। हिंदू मंदीरों से साइं की प्रतिमा हटाना सही या गलत अजयस शर्मा पर पुलिस का एक्षन कितना सही इसको लेकर लोकल एटिन की टीम ने लोगों से बाचित की है। कासी के सारे मंदिरों से उनकी प्रतिमा को हटाई है। वह बहुत गलत हुई है। सनातन का सपोर्ट करने वाले सनातन को मानने वालों के साथ इस तरह का न्या नहीं होना चाहिए। वारत वर्थ, अर्या वर्थ यह रिशियों मुनियों की परंपरा रही है। कि आधार पर हम लोग जीते हैं। रिशी और मुनि के आगे बढ़ाने का कारक्रम जो हुआ है। देवी देवता जो हमारे पतिश्ठापी था नवरातरी में सारी चीजे होती है। तो उस कैंपस में तो नहीं होना चाहिए जो पुराने मंदिर में स्थापना है। नए जगा इनको बनाना है, करना है। भक्त हर लोग अनुवाई हैं, अपने तरह से मानते हैं, करते कराते हैं। लेकिन उसका इंपस में नहीं होना है चाहिए। पहले ही एटा देना चाहिए था जिस समय स्वरूपा नंजी ने इस पर आक्षेप किया था। और साइन, किसी सनातन धर्म के किसी भी परमारी ग्रंत में साइन का कोई जिक्र नहीं है। उस संपरदाय के लोग अगर मंदिर बनाना चाहते हैं, तो कारशी में अलग मंदिर बनावें। लेकिन मंदिर में जो मूर्तिया थापीत हैं उनको उचित वे और रटाया जाना भी चाहिए। गलत हुआ है इस पर दिरफ्तारी नहीं होने चाहिए अब देखे शाही तो की बाद जो है या उनके पूजा दर्सम की बाद अभी इधर कुछ वर्सों में हुई है बाकी देवता तो सनातन चले आ रहा है अब जो हटाई जा रही है इस पर हमारा एक सवाल है कि पहले ही मूर्ती जब कहीं स्थापित हों की की गई तो उस समय प्रसाशन, साशन, मीडिया ये सब कहा था जब कई जगा सापित हो गई तो बटाया जा रहा है यह तरीका सही नहीं है हटाने पर हम कि हटा रहे हैं यह गलत कर रहे हैं यह हम नहीं कर रहे हैं हम करें जिस समय कोई चीज आरम होता है उसी समय ध्यान देखे कि यह सही हो रहा है गलत तो आगे और जगर नहीं इस्थापित होता है